हेलो, आज स्पेशल राम राम जी आप सारा ने। आज 22 जनवरी 2024 को रामलला अवध में आ रहे हैं, तो आइए राम जी के स्वागत में स्पेशल शुद्ध ऑर्गेनिक पहाड़ी लाल चावल की गाय के दूध व देसी खांड के साथ पीतल के बर्तन में स्वादिष्ट kheer बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर आधा कटोरी चावल को अच्छे से साफ करके व धोकर सात से आठ घंटे के लिए भिगोकर रख दिया था। अब चावल को भिगोकर रखने के बाद एक छलनी से छानकर दस मिनट के लिए अलग रख दिया है। अब एक स्टील के बर्तन को गैस पर रखकर उसमें चार छोटे चम्मच घी डालकर उसको गर्म कर लिया। यहाँ पर मैंने थोड़ी थोड़ी मात्रा में मखाने, काजू, बादाम, किशमिश, नारियल और चिरौंजी ली है। अब मैंने सभी ड्राइफ्रूट्स को पैन में डालकर अलग अलग रोस्ट कर लिया है। यहाँ पर हमारे सारे ड्राइफ्रूट्स अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब इसी गर्म पैन में एक चम्मच देसी घी डालकर उसमें चावलों को धीमी आंच पर दो से तीन मिनट के लिए भून लें। यहाँ पर मैंने एक पीतल की पतीली को गैस पर रखकर उसमें दो लीटर दूध को छलनी से छानकर डाल दिया है। अब दूध को अच्छे से उबाल लें और उबलने के बाद उसमें भुने हुए चावल को डालकर चम्मच से चलाते हुए उसको अच्छे से मिक्स करें। यहाँ पर हमारी kheer जल्दी पके इसलिए मैंने पतीली को प्लेट से ढक दिया है और उसका थोड़ा सा भाग खुला छोड़ दिया है, जिससे दूध उबलकर नीचे ना गिरे। और बीच बीच में चम्मच की सहायता से चलाते रहें और ध्यान रखें गैस को हमें धीमा ही रखना है, जिससे हमारी kheer जल्दी पकेगी और खाने में भी स्वादिष्ट लगेगी। यहाँ लगभग हमारी kheer पक गई है। अब इसमें रोस्ट किए हुए ड्राइफ्रूट्स डालकर इसको अच्छे से मिक्स करें और ध्यान रखें kheer नीचे तली में लगे ना, इसलिए बीच बीच में चम्मच से ज़रूर चलाते रहें। चावल हमारे अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें एक कटोरी देसी खांड डालकर kheer को चम्मच से चलाते हुए सात से आठ मिनट और पकने दें, क्योंकि मीठा पानी छोड़ता है। खांड की जगह आप चीनी भी ले सकते हैं। और ध्यान रखें मीठा हमें चावल के अच्छे से पक जाने के बाद ही डालना है। अगर मीठा आप पहले डाल देंगे तो हमारे चावल देर से पकेंगे। अब यहाँ फाइनली हमारी kheer बनकर तैयार हो गई है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। kheer थोड़ी पतली या गाढ़ी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं।
यहाँ हमारी kheer कितनी अच्छी बनी हुई है। पीतल के बर्तन में लाल चावलों की रंगत तो देखिए, और यकीन मानिए ये स्वाद में सफ़ेद चावलों के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, क्योंकि लाल चावल बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक और न्यूट्रिएंट से भरपूर होते हैं। यह वजन कंट्रोल करने में, हृदय रोगों में, हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए, शुगर और अस्थमा, पेट संबंधी आदि कई सारी बीमारियों में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी बनाई हुई रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।